हम्म। तो नमस्कार दोस्तों, तो एसएससी के मेरे भाई बहन कैसे हैं? तो सभी को हाथ जोड़ के नमस्कार, राम राम। तो आज ये हमारी कौन सी क्लास है रे? तो ये आज हमारी फोर्टीन क्लास है, चौदहवीं क्लास है मतलब पीवाईक्यू की। तो शुरू करते हैं भाई। ये तने उस साइड ना लगाया जियो इसने, अच्छा चलो देखो भाई। तो इसमें पहला जो हमारा क्वेश्चन है वो है, निम्नलिखित में किसे नाट्य शास्त्र का लेखक माना जाता है? तो जो नाट्य शास्त्र है उसके लेखक हुए हैं भरत मुनि। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा भरत। तो भरत जो है ये नाट्य शास्त्र के लेखक हुए हैं, भरत मुनि। अगला है इसमें, उत्तर में खरीफ की फसल और दक्षिण भारत में रबी की फसल कौन सी है? तो उत्तर में खरीफ की फसल और दक्षिण भारत में रबी की फसल, तो ये होगी हमारी तिल। जो तिल की फसल है ये उत्तर भारत में खरीफ की फसल होती है और दक्षिण भारत में ये रबी की फसल है, क्योंकि दक्षिण भारत में जलवायु वहाँ की सम होती है तो उस टाइम पे गर्मी हो जाती है, तो इसलिए हो जाती है वहाँ पर। अब देख ले मैं जैसे भाई रबी की कौन कौन सी फसलें हैं रबी की, तो रबी में आओगी आपकी गेहूं, फिर आओगी आपकी यहाँ पर सरसों, फिर आओगा जौ, फिर चना, मटर, बरसिम, बरसिम ये पशुओं के लिए खाना होता है, चारा होता है उनका। तो ये जो फसलें हमारी ये रबी की आऊँगी। यदि हम खरीफ की फसल की बात करें, खरीफ, तो इसमें आओगी आपकी धान, फिर आओगा मक्का, जवार, बाजरा, बाजरा, कपास, कपास आओगी, फिर इसमें आ जाएगी आपकी अरहर, ये दाल होती है अरहर की। कई बार क्वेश्चन कर लिया करें कि भाई इनकी बुआई कब होती है, को कटाई कब होती है, कब होती है? तो ये जून जुलाई में बोई जाती हैं, जून जुलाई, जून जुलाई, तो जून जुलाई में बोई जाएंगी और सितंबर अक्टूबर में काटी जाती हैं, सितंबर अक्टूबर, तो इनमें ये कटाई होगी इनकी, सितंबर अक्टूबर में कटाई। यदि रबी की बात करें तो ये अक्टूबर नवंबर में बोई जाएंगी और मार्च अप्रैल में इसमें ये काट ली जाएंगी। कटाई और बुआई। उसके अलावा होती है जायद फसलें। जायद फसलें, जब ये खरीफ की फसल काट ली जाए ना, तो रबी और खरीफ के बीच में जो वो समय होता है उस टाइम पर बोई जाती हैं ये। तो ये दो महीने की खेती होती है इसमें। तो इसमें आपके जैसे वही सब्जियां होंगी, फिर इसमें कद्दू, अच्छा खीरा, करेला, तरबूज, तो काकड़ी, ककड़ी बोल दे इन्हें, और खरबूजा, खीरा, खीरा तो हो गया। तो ये आपकी जो है जायद फसलें होती हैं। तो ये मार्च अप्रैल के बाद बोली जा हैं, जून जुलाई में इनको काट लिया जावे है। तो मेरे ख्याल से आया हुआ है समझ में। अगला देखें हम, अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है इसकी स्थापना हुई अठारह सौ पिचासी में। तो 28 दिसंबर अठारह सौ पिचासी में बम्बई में हुई, बम्बई, गोकुलदास तेजपाल कॉलेज, तेजपाल कॉलेज। तो यहाँ पर कांग्रेस की स्थापना हुई। और जो कांग्रेस के संस्थापक हैं वो एक अंग्रेज अधिकारी थे, ए ओ ह्यूम।
इनको हर्मिट ऑफ शिमला भी बोला जा है, भारत में पक्षी विज्ञान का जनक भी बोला जा है। और ये स्कॉटलैंड के थे, <clears throat> अठारह सौ उनचास में आए थे ये आईसीएस बन के। और जिस टाइम पे कांग्रेस की स्थापना हुई उस टाइम पे भारत का जो वायसराय था तो वो था लॉर्ड डफरिन, डफरिन। तो ये उस टाइम पे भारत के वायसराय थे। तो आया होगा समझ में। अगला है, क्रिकेट में दो विकेटों के बीच कितनी दूरी होती है? तो पता होगा सबने, नॉर्मल सा है, बाईस गज की दूरी। जो कर मान ले ये आड़े विकेट है और ये आड़ेती का जो डिस्टेंस है वो बाईस मीटर का ये वाला। तो अगला देखेंगे, <clears throat> पृथ्वी के संदर्भ में सही कथन की पहचान कीजिए। तो इसमें है जैसे कि भाई ये ऑप्शन पढ़ेंगे और उनके हिसाब से जाएंगे। ध्रुवों से मध्य भूमध्य रेखा की ओर जाने पर पृथ्वी की त्रिज्या घट जाती है। अब ये कथन गलत है। देखो ये हमारी पृथ्वी है और ये इसकी त्रिज्या है। अब ये कह रहा है कि जब हम ध्रुवों से भूमध्य रेखा की तरफ जाएंगे तो पृथ्वी की त्रिज्या कम हो जाएगी, ठीक है, तो ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं है। दूसरा, ध्रुवों से जब पृथ्वी की ध्रुवों से भूमध्य रेखा की ओर जाने पर पृथ्वी का व्यास घट जाता है, तो व्यास भी नहीं घटता, डायमीटर नहीं घटता। ध्रुवों से भूमध्य रेखा की ओर जाते जाने पर पृथ्वी की त्रिज्या बढ़ जाती है, तो ये इसका आंसर होगा। जब ध्रुवों से भूमध्य रेखा की तरफ जाते हैं तो पृथ्वी की जो त्रिज्या वो बढ़ जाती है। तो आया होगा समझ में। अगला देख लेते हैं, जो मल्लोक निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है? तो ये जो मल्लोक जो है ये देख, इसने तो हम वैसे भी कर सकें, जैसे बिहार में नहीं हो सकता ऐसा नाम है यो, उत्तराखंड में भी नहीं होगा ऐसा, हरियाणा में भी नहीं होगा, तो इसका जो आंसर होगा वो सिक्किम होगा। अब जो ये डांस है ये जैसे फसलों की बुवाई हो, कुटाई हो, कटाई हो, तब ये जो है यहाँ के लोग जो है डांस करते हैं, और लेपचा जनजाति के द्वारा किया जाता है ये लेपचा जनजाति द्वारा।
तो अगला देखेंगे भाई, अगला है डैश में मुस्लिम लीग ने देश के पश्चिमी उत्तर तथा पूर्वी क्षेत्रों में मुसलमानों के लिए स्वतंत्र राज्य की मांग करते हुए प्रस्ताव रखा था। तो जो मुस्लिम लीग है इसने जो पहली बार जैसे भाई अलग राष्ट्र की जो मांग करी वो करी 1940 में। और जो मुस्लिम लीग की ओर से जो नेता है जिसने मांग करी उसका नाम था मोहम्मद अली जिन्ना। तो मोहम्मद अली जिन्ना ने मांग करी इसकी। यदि हम बात करें मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई, तो मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 में हुई, ढाका में हुई। तो इसमें दो व्यक्ति, एक आगा खां एक सलीमुल्ला खां। उस टाइम पे जो संस्थापक थे आगा खां और सलीमुल्ला खां, उल्ला खां, तो इनने स्थापना करी इसकी ढाका में। ढाका की इसकी राजधानी है बांग्लादेश की। तो इतना समझ में आया होगा भाई। अगला देखेंगे। अगला है मोट की मस्जिद को डैश के शासनकाल में बनाया गया था। तो मोट की जो मस्जिद बनाई थी, बनवाई थी, वह बनवाई है सिकंदर लोदी ने। तो भाई सिकंदर लोदी जो लोदी वंश का था इसने बनवाई। तो इसका जो टाइम पीरियड रहा वो चौदह सौ नवासी से लेकर पंद्रह सौ सत्रह तक रहा। और जो ये मोट की मस्जिद है ये आपकी दिल्ली में है। मोट की एनसीईआरटी में भी हो, मोट की जो मस्जिद है ये दिल्ली में है। जो लोदी वंश है इसकी स्थापना करी थी बहल लोदी ने। तो इसकी स्थापना करी बहल लोदी ने करी चौदह सौ इक्यावन में। फिर इसमें जो कर मोहम्मद बिन तुगलक, ये मोहम्मद बिन तुगलक का जो टाइम पीरियड रहा तेरह सौ पच्चीस से लेकर तेरह सौ इक्यावन तक। इसको पढ़ा लिखा मूर्ख राजा भी बोल रहे हैं यार, इसने भाई रक्त पिपासु भी बोल रहे हैं, पागल भी बोल रहे हैं, मुद्रा शास्त्री भी बोल रहे हैं। एक इसने ब्राह्मणी मस्जिद बनवाई थी वो दिल्ली में है। <clears throat> इसके टाइम पे दक्षिण भारत में तेरह सौ छत्तीस में विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हुई थी। दो भाई थे, हरिहर और बुक्का। उसके बाद फिरोज शाह तुगलक है, वो इसका चचेरा भाई था और इसका टाइम पीरियड रहा तेरह सौ इक्यावन से लेकर तेरह सौ अट्ठासी। तो समझ में आया होगा। अगला देखते हैं। आर्यभट्ट अंतरिक्ष में भारत का पहला कृत्रिम उपग्रह था जिसे वर्ष डैश में छोड़ा गया था, प्रक्षेपित किया गया था, तो छोड़ा गया था। तो इसका जो आंसर होगा उन्नीस सौ पचहत्तर में। अब जो ये आर्यभट्ट थे ये एक बहुत बड़े गणितज्ञ हुए हैं और ये आपने नाम सुना होगा चंद्रगुप्त विक्रमादित्य। तो गुप्त काल में जो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य थे उनके ये समकालीन हैं आर्यभट्ट। तो बहुत बड़े ये एक गणितज्ञ हुए थे हुए हैं और ये ज्योग्राफी के भी बहुत बड़े जानकार होते थे। इनके समकालीन थे कालिदास हैं, वराहमिहिर है, ब्रह्मगुप्त है, सुश्रुत है, धन्वंतरी है और बेताल भट्ट है और भाई अमर सिंह है। तो बहुत सारे उस टाइम पे जो विद्वान व्यक्ति थे वो इनके समकालीन हुए। अगला देखेंगे। अगला है पृथ्वी के वायुमंडल की पहली परत कौन सी है? तो पृथ्वी का जो है वायुमंडल की वो है क्षोभ मंडल, ट्रोपोस्फेयर बोल दे इन्हें। इसकी जो ऊंचाई है, ये हमारी पृथ्वी, जब हम इक्वेटर से इसकी ऊंचाई नापेंगे तो वो लगभग 18 किलोमीटर होगी और ध्रुवों से जो ये ऊंचाई होगी तो ये लगभग 8 किलोमीटर होगी। ठीक है, इसमें भी सारी घटनाएं होंगी, जैसे तूफान आना और भाई बिजली चमकना, बारिश होना, ओलावृष्टि, सारी घटनाएं इसके अंदर होंगी मौसम संबंधित। दूसरा, जब भी हम 165 मीटर ऊंचाई पर जाएंगे तो टेम्परेचर जो है वो एक डिग्री बढ़ जाएगा। फिर उस तो ऊपरली जो परत हो है वो है समताप मंडल। ये जहाज जो उड़ाए जाते हैं ये उनके लिए अच्छी मानी जाती है, जहाज़ों के लिए। दूसरा है इसी से ऊपर होगी फिर मध्य मंडल, उल्कापिंड संबंधी घटनाएं उसमें होंगी। फिर बाह्य मंडल है जो लास्ट वाली जो परत है, तो यो एग्जोस्फीयर बोल दें इन्हें। तो इसमें जो भी हमारे ये सैटेलाइट वगैरह हैं ये छोड़े जाते हैं। तो मेरे ख्याल आया होगा समझ में।
तो आगे देखते हैं, तो ख़त्म हो गए। तो भाई वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। तो सभी जो भी ssc gd की या किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो उन सभी बहन भाइयों को हाथ जोड़कर प्यार भरी राम राम। और जो भी ये बात ब-, बोली जाए उनको थोड़ा सा नोट कर लिया करो। तो वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताना। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।